नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं शुभी आपके साथ। Tejashwi Yadav लगातार nitish kumar को हर मुद्दे पर घेरते नजर आते हैं और जनता के लिए अलग-अलग तरीके से ये समझाने की कोशिश करते हैं कि देखिए किस तरीके से bihar सरकार में क्या कुछ कमियां हैं। खास करके अभी हाल ही में उन्होंने कल ही चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर किसानों के मुद्दे को लेकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की थी। इस दौरान उन्होंने किसानों को लेकर कई सारी बातें की, चर्चा की और ये भी बताया कि किस तरीके से उनकी पार्टी आंदोलन करने के लिए तैयार है। इसके साथ-साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो bihar में किसानों की स्थिति है उन्हें मजदूर बना दिया गया है और भिखारी बनाने की स्थिति में अब bihar सरकार पूरी तरीके से अग्रसर है। इसको लेकर अब Tejashwi Yadav ने ट्वीट किया है और दिखाने की कोशिश की है कि पंजाब भी एक कृषि प्रधान प्रदेश है और अगर bihar की भी बात करें तो bihar की भी आबादी सत्तर फीसदी कृषि पर ही डिपेंडेंट है, लेकिन इन दोनों की आय में देखिए किस तरीके से कितना फर्क है। जहां अगर हम पंजाब के किसानों की बात करें तो उनके प्रति माह की आय अट्ठारह हजार रुपए की है, तो वहीं अगर हम bihar के किसानों की बात करें तो तीन हजार कुछ रुपए के आसपास की उनकी आय है। अब ऐसे में उन्होंने कंपैरिजन करते हुए ये दिखा दिया है कि देखिए Nitish सरकार किस तरीके से किसानों के लिए अग्रसर है, कितना सोचती है, वो आप खुद देख लीजिए और किस तरीके से उन्होंने bihar के किसानों को मजदूर बना दिया है। इसके साथ साथ Tejashwi Yadav और क्या कुछ लिखते हैं, सबसे पहले वो देखिए। Tejashwi Yadav ने लिखा है कि bihar के किसानों की औसत आय तीन हजार पाँच सौ अंठावन रुपए प्रति माह देश में सबसे कम है, जबकि पंजाब के किसानों की आय अठारह हजार उनसठ प्रति माह है। दोनों कृषि प्रदेश हैं, फिर भी किसानों की आय में बड़ा अंतर है। अगर bihar में विगत चौदह वर्षों में मंडी और बाजार समिति समाप्त नहीं होता तो यहाँ का किसान मजदूर नहीं बनता। तो आपको बता दें कि साफ तौर पर Tejashwi Yadav ने दोनों ही प्रदेश के किसानों की आय को कंपैरिजन करते हुए ये दिखा दिया है कि देखिए bihar सरकार में किस तरह एक मजदूर की आय bihar के किसानों को मिल रही है। इसके साथ साथ उन्होंने ये तक कह दिया है कि जिस तरीके से विगत चौदह वर्षों में मंडी प्रथा को समाप्त कर दिया गया, मंडी और बाजार समिति जैसी चीजों को हटा दिया गया, उसकी वजह से bihar में किसानों की स्थिति दयनीय बन गई है। अगर ऐसा नहीं होता तो आज किसानों की स्थिति कुछ और होती। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav लगातार किसानों को लेकर देश भर में जो चल रहा है किसान आंदोलन उसको लेकर एक्टिव हैं। उन्होंने भारत बंद होने के दौरान भले ही वो यहां पर ना हो, लेकिन उन सब के बीच वो दिल्ली से ही तमाम जो किसानों का आंदोलन था उसमें वो शामिल हो रहे थे और साथ ही साथ लगातार वो इस बात की जानकारी दे रहे हैं कि इस काले कानून के खिलाफ हम किसानों के साथ हैं।
इसके लिए उन्होंने खड़मास के बाद आंदोलन करने की भी बात कही है और ये साफ तौर पर कहा है कि राजद के जो भी कार्यकर्ता हैं वो किसानों के बीच जाएंगे, जनता के बीच जाएंगे और उन्हें समझाने की पूरी कोशिश करेंगे कि ये किस तरीके से कृषि कानून जो है वो उनके खिलाफ है, वो सही नहीं है। इस बात की पूरी जानकारी किसानों को राजद कार्यकर्ताओं की तरफ से दी जाएगी। यानी कि पूरी तरीके से Tejashwi Yadav किसानों के मुद्दे को लेकर भी एक्टिव नजर आ रहे हैं और अब Nitish सरकार को हर तरीके से घेरने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।